नमस्कार दोस्तों, BR Health Solution में आपका स्वागत हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ गले में हूने वाले रोग टॉंसिस के बारे में बात कर रही हूँ। जिसमें आपको उसके हूने के कारण लक्षन और उसका घरेल उपचार में आपको बताऊंगी जो बहुती अच्छे रिजल्ट देगा और आपको कोई भी दवाई लेने की जरूरत नहीं बढ़ेगी। तो चलिए जानते हैं। घरेलू तरीके बताने जा रही हूँ जो इससे बिल्कुल निजात दिला देंगे और फिर असानी से आपको होने नहीं देंगे। लोगों को ये इंफेक्शन होता है और खटी चीजे खाने से भी ये इंफेक्शन हो जाता है। तो दोस्तों ये थे इसके मुख्यकारन तो चलिए जानते हैं इसके लक्षन क्या क्या होते हैं। सबसे पहले आपको सूखी खासी के साथ बलगाम आएगा। दूसरा बुखार के साथ कपकपी भी आ सकती हैं। सासों में बद्बू, अंदर से गले का लाल होना और कोई भी चीज़ निगलने में परिशानी होना। और दर्द भी होना, आवाज में भारी पन होना, और खाने पीने में बहुत जादा तेज दर्द होना। ये इसके मुख्य लक्षन हैं। चलिए जानते हैं इसके घरी लूप चारों के बारे में। तो सबसे पहला उपाए है काली मेर्च। इस समस्या का उपाए करने के लिए तो सबसे पहले काली मेर्च और तुलसी के पत्तों को उबाल कर उसका काड़ा बना लें। और रात को सोने से पहले उसे दूद में डाल कर पी जाएं। और सुबह उठने पर आपका दर्द काफी हद तक कम होगा। दूसरा है शहद और दालचीनी दोस्तों शहद और दालचीनी दोनों हे एंटी बैक्टिरियल हैं। दालचीनी पाउडर और शहद को मिलाकर दिन में तीन बार सेवन करें। इससे टॉंसिस की समस्या दो या चार दिन में दूर हो जाएगी। तीसरा है हल्दी। दोस्तों हल्दी में काली मेर्च, काला नमक डालकर पानी में डालकर उसको उबाल लें। चाहें तो इसकी जगा अद्रक और शहद की चाय बनाकर भी पी सकते हैं। पाचवा है दूद, दोस्तों दूद में आदा चमच हल्दी डाल कर उबाल ले और इसमें थोड़ी सी मिश्री या शक्कर मिलाकर रात को सोने से पहले पी लें, इसका सेवन करने से आपके समस्या दो से तीन दिन में समाप तो हो जाएगी, और छटा है सिंघाडा, शरीर में आयरेन की कमी से होने वाले टॉंसिस की समस्या होने पर सिंघाडे का सेवन करें, इससे यह समस्या तो दूर होगी ही, और साथ में शरीर में जो आयरेन की कमी थी वो भी पूरी हो जाएगी, तो दोस्तों ये थी कुछ घरेली उपाए, जिसे हम गले में होने वाले किसी भी या टॉंसिस को दूर कर सकते हैं तो इसमें दोस्तों आपको क्या परहिस करना है ये भी जान लेते हैं टॉंसिस के समस्या होने पर आपको खटी, तीखी, मसालेदार चीजों का सेवन बिल्कुल बंद कर देना चाहिए इससे आपकी यह समस्या और भी बढ़ सकती है इसके अलावा भोजन में अधिक तेल मसाले का प्रियोग ना करें और ऐसे फलों का आहार ना करें जो तासीर में ठंडे हों जैसे कि अननास, केला, संत्रा, आडू, खरबूजा, पपीता और सेव तो इन फलों का आपको कुछ दुन के लिए परहिस करना है और भोजन करने के बाद हमेशा दो से तीन पत्ते तुलसी के चबा कर अच्छे से निकल जाएं तो ये रोग आपको फिर कभी नहीं सताएगा इसी के साथ ही दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे आप लाइक कीजिए अपने दोस्तों इस्तिदारों के साथ शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए साथी साथ बेल आइकन को प्रेस करें ताकि निया नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके धन्यवाद दोस्तों